आखिरकार हमारी पुलिस ने तुम जैसे गुंडों मवालियों को पकड़ ही लिया। तुम्हें शर्म नहीं आती, लड़कियों को छेड़ते हो।
अरे अंकल ये क्या बोल रहे हो, मैंने कौन सी लड़की छेड़ दी?
ओए ये तू क्या बोल रहा है, मैं लड़की नहीं छेड़ता, मेरे पास ढाई किलो का हाथ है।
ढाई किलो का हाथ हो या सौ ग्राम का, हमें फर्क नहीं पड़ता। अब तुम सौ सालों के लिए इस जेल में सड़ने वाले हो।
अरे अंकल ऐसा मत करो, अरे अंकल हमें बाहर निकालो।
नहीं नहीं बच्चे, कोई तुम्हें बाहर नहीं निकालेगा। और हाँ, हमने तुम्हारे कांटेक्ट भी निकाल लिए, तो तुम्हारी एक वीडियो बना के तुम्हारे घर वालों को भेजेंगे। SHInchan और जैक के फैमिली वालों, SHInchan और जैक को अरेस्ट कर लिया गया है। ये दोनों खुलेआम लड़कियां छेड़ रहे थे,
अरे फेंकी भैया ये झूठ बोल रहे हैं, ऐसा मैंने कुछ नहीं किया।
ऐसा इन्होंने किया है और हमारे ऑफिसर्स ने पता भी किया है, तो ये इस प्रिजन में सौ सालों तक रहने वाली है। Thank you. चलो बच्चों सो जाओ, मैं चलता हूँ।
अरे अंकल हमें छोड़ दो।
ओए ओए मुझे छोड़ दे, ओए मुझे छोड़ दे।
अरे बचाओ।
अरे अरे ये कैसे हो सकता है, ये वीडियो फेक तो नहीं? मुझे ऑगी को बताना पड़ेगा। ऑगी ऑगी।
ए यार फ्रैंकलिन, हम्म, क्या हो गया?
अरे ऑगी, मेरे पास अभी अभी एक वीडियो आई है, उसमें SHInchan और जैक को जेल में डाल दिया है।
ए यार ये तुम क्या बोल रहे हो, वो वीडियो फेक होगी, फेक।
अरे वो वीडियो फेक नहीं है, खुद पुलिस वाले ने मुझे वो वीडियो भेजी है, उन लोगों को जेल में डाल दिया है। मुझे पता चला है कि वो लोग लड़कियां छेड़ रहे थे।
आओ मुझे तो लगा ही था जैक ऐसा ही है, वो लड़कियां छेड़ता होगा।
ए यार चॉप, हम्म, तुम क्या बोल रहे हो मेरे भैया के लिए? हम्म, तुम ऐसा नहीं बोल सकते।
अरे ऑगी अब क्या करेंगे, उन दोनों को हमें जेल से बाहर निकालना पड़ेगा।
अरे यार फ्रैंकलिन, हम्म, तुम सही कह रहे हो, हमें उनको जेल से तो बाहर निकालना ही पड़ेगा। हम्म।
अरे चल ऑगी, हमें जल्दी से उस जेल में जाना पड़ेगा और SHInchan और जैक को दोनों को बाहर निकलवाना पड़ेगा। ये दोनों भी ना पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं। जल्दी चलते हैं। अबे अब ये कौन है? ओ अंकल मेरी गाड़ी के ऊपर क्या कर रहे हो, उतरो। अरे अंकल उतर जाओ मेरी गाड़ी से, क्या कर रहे हो?
अरे बेटा मुझे भूख लगी है, कुछ खाने के लिए दे दो।
अरे मेरे पास कुछ खाने के लिए नहीं, मेरी गाड़ी से उतरो।
अरे बेटा मुझे कुछ खाना दे दो, मैं चला जाऊंगा।
अरे मुझे बहुत ही जरूरी काम से जाना है, उतरो।
अरे बेटा बूढ़े बाबा की मदद कर बेटा।
हे यार हम्म, रुक जाओ, अभी मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आता हूँ।
अरे ऑगी कहाँ जा रहा है?
अरे यार फ्रैंकलिन, हम्म, रुक जाओ, अभी मैं कुछ खाने के लिए लेके आता हूँ। हम्म, ये बाबा तो बहुत ही भूखे लग रहे हैं। हे यार बाबा जी, हम्म, मैं आपके लिए बर्गर ले आया, ये लीजिए बर्गर खा लीजिए।
अरे ये तो मेरा बर्गर है, मेरा बर्गर इन्हें क्यों दे रहा है?
कोई बात नहीं फ्रैंकलिन, हम्म, हम नया बर्गर खरीद लेंगे।
अरे बेटा बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे बहुत ही ज़्यादा भूख लगी थी। वाह, कितना अच्छा बर्गर है। आम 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 आम।
चलो ओगी, इनको बर्गर दे देना, हम चलते हैं यहाँ से।
अरे बेटा रुक जाओ।
अरे अब क्या हो गया, अब आपको कोल्ड ड्रिंक भी चाहिए क्या?
नहीं बच्चे, मुझे कोई कोल्ड ड्रिंक नहीं चाहिए, और वैसे तो मैं भूखा भी नहीं था।
क्या आपने हमारा बर्गर फालतू में खा लिया?
नहीं बच्चे, आज मैं देख रहा था जो भी मेरी मदद करेगा मैं उसकी मदद करूँगा।
क्या आप हमारी कैसे मदद करोगे?
बच्चे, मैं तुम्हें एक खतरनाक सा चैलेंज देने वाला हूँ।
अरे अंकल अभी टाइम नहीं है, जैक और SHINChan को जेल में से निकालना है।
अरे बच्चे सुन तो लो, सुनोगे क्या? देख लो, ये देखो बच्चे, पैसा, ये है 500 मिलियन डॉलर्स और ये सारे के सारे पैसे तुम्हारे हो सकते हैं।
500 मिलियन डॉलर्स, ये तो सारा का सारा कैश पड़ा यहाँ पर।
हे यार, ये असली है क्या?
हाँ बच्चे, ये बिल्कुल असली है, ये सारा का सारा पैसा तुम्हारा हो सकता है।
कैसे कैसे?
ये सारा का सारा पैसा तुम्हारा हो सकता है अगर तुम इसको 1000 सेकंड में खत्म करते हो।
क्या 1000 सेकेंड में सारा पैसा खत्म करना पड़ेगा? मतलब कितने मिनट हुए? वन थाउजेंड इंटू सिक्सटी, अरे गिनती नहीं आती मुझे।
बच्चे, मिनट नहीं देखने, सेकंड्स देखने। अगर तुमने 1000 सेकंड्स में ये सारा का सारा पैसा खर्च कर दिया तो जो भी चीज तुमने ली होगी वो तुम्हारी हो जाएगी। और अगर तुम 1000 सेकंड्स में ये पैसा खर्च नहीं कर पाए तो मैं तुमसे 500 मिलियन डॉलर्स लूँगा।
क्या मुझसे? मेरे पास तो है ही नहीं, क्या लोगे?
बच्चे, मैं तुम्हारी किडनी, आँखें, कान, हाथ, पैर सबका सब बेच दूँगा जब तक मुझे 500 मिलियन डॉलर्स नहीं मिल जाते।
अरे अंकल डरा क्यों रहे हो?
हे यार फ्रैंकलिन, मुझे बात करने दो। अंकल मुझे आपका चैलेंज मंजूर है, हम 1000 सेकंड्स में ये 500 मिलियन डॉलर्स उड़ा देंगे।
ओके बच्चे, ये सारा का सारा पैसा तुम्हारा होता है 1000 सेकंड्स के लिए। अगर एक रुपया भी बच गया तो इस काले लड़के की आँख, किडनी, हाथ, पैर सबका सब बेच डालूँगा।
अरे मेरा क्यों? ऑगी ने चैलेंज एक्सेप्ट किया, उसका निकालो।
नहीं बच्चे, मुझे तुम पसंद आए इसलिए तुम्हारा सबका सब बेचूँगा।
अरे ऐसा तो ना होता है।
हे यार फ्रैंकलिन, हमारे पास टाइम बहुत कम है, हमारा टाइमर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, हमें जल्दी जल्दी जाकर सारा का सारा पैसा खर्च करना चाहिए। हम्म।
अरे ऑगी तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, हमें जल्दी से जल्दी पैसे खर्च करने चाहिए। चलो ऑगी जल्दी जल्दी चलते हैं और सारा का सारा 500 मिलियन डॉलर्स खर्च करते हैं। तो गाइस अब यहाँ पर हमें एक खतरनाक सा चैलेंज मिल चुका है, हमें 500 मिलियन डॉलर्स खर्च करने, वो भी सिर्फ 1000 सेकंड्स में।
मतलब ये तो सेकंड्स का गेम होने वाला है। हमें जल्दी से जल्दी इन सारे के सारे पैसों को खर्च करना पड़ेगा, और अगर हम नहीं कर पाए तो ये अंकल मुझे बेच डालेंगे, मेरी सारे के सारे बॉडी पार्ट्स बेच देंगे। तो मैं नहीं चाहता कि ऐसा मेरे साथ हो, तो जल्दी जल्दी जाकर इन सारे के सारे पैसों को खर्च करते हैं। वैसे मैं कोई इंपॉर्टेंट काम भूल रहा हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा, पर कुछ ना कुछ तो काम था। पर छोड़ो, अभी फिलहाल 500 मिलियन डॉलर स्पेंड करना ज्यादा जरूरी है।
अरे फेंकी भैया हमें बचा लो, फ्रैंकलिन भैया कहाँ पर हो आप?
ओए मुन्ना मुझे बचा ले मुन्ना।
तो गाइस अब हमारे पास 500 मिलियन डॉलर्स आ चुके हैं, तो हम कुछ भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले ऑगी और मैंने यहाँ पर एक बढ़िया सा हेलीकॉप्टर खरीद लिया है। और गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं लॉस सैंटोस के पियर पर। और गाइस मेरा बचपन से सपना था, अरे अरे ये क्या है?
अरे यार फ्रैंकलिन, हम्म, तुम्हें हेलीकॉप्टर से नहीं उतरना आता।
अरे मैं भी तो पहली बार हेलीकॉप्टर में बैठा हूँ। तो गाइस मेरा बचपन से सपना था एक अम्यूजमेंट पार्क जाने का। मैं आज तक कभी भी अम्यूजमेंट पार्क नहीं गया। और गाइस आज हम लोग ये अम्यूजमेंट पार्क को खरीदने आ चुके हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत ही कम है, तो हमें जल्दी जल्दी बड़ी बड़ी चीजें खरीदनी पड़ेगी। तो ये है इस अम्यूजमेंट पार्क के ओनर। सर मुझे आपका पूरा का पूरा अम्यूजमेंट पार्क खरीदना है।
सर आपको हमारा अम्यूजमेंट पार्क क्यों खरीदना है सर?
क्यों खरीदना है क्या मतलब है? मुझे यहाँ पर रोलर कोस्टर में जाना है और उस फेरिस व्हील में भी।
अरे सर दस रुपए की टिकट है सर।
मैं कोई टिकट नहीं खरीदने वाला, मुझे पूरा का पूरा पार्क चाहिए। बताओ कितने का मिलेगा?
अरे सर ये पार्क तो बहुत ही ज्यादा महंगा है सर।
अरे बताओ तो सर ये कितने का है?
ये पार्क आपको पड़ेगा 100 मिलियन डॉलर्स का।
क्या 100 मिलियन? अगर गाइजर मैं बहुत ही ज्यादा गरीब होता तो मैं यहां से भाग जाता, पर गाइजर आज हमारे पास 500 मिलियन डॉलर्स है और टाइम बहुत ही कम है, इसलिए हम ये पूरा का पूरा अम्यूजमेंट पार्क खरीदने वाले हैं। ऑगी जल्दी से पैसे दो।
हे यार मेरे पास पैसे कहाँ से आए? वो तो हेलीकॉप्टर में है ना।
अरे तो लेकर आओ और क्या।
Okay okay.
तो गाइजर अभी आप देख सकते हो इन अंकल को हमने यहाँ पर 100 मिलियन डॉलर्स दे दिए हैं।
अरे सर आज से ये अम्यूजमेंट पार्क आपका हुआ।
ओके ओके बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइस आप देख सकते हो ये अम्यूजमेंट पार्क मैंने यहाँ पर खरीद लिया है, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। अरे ऑगी जल्दी जल्दी आ जा। सबसे पहले हम जाएंगे रोलर कोस्टर पर। मैं आज तक कभी रोलर कोस्टर पर नहीं गया, पर आज मैं रोलर कोस्टर पर फाइनली जाने वाला हूँ। मेरा बचपन का सपना पूरा होने वाला है, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम लोग जाने वाले हैं रोलर कोस्टर पर। Let's go शुरू कर दें। और गाइस आप देख सकते हो रोलर कोस्टर यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है और मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है। हम यहाँ पर फुल स्पीड में नीचे जाएंगे, आराम से आराम से आराम से, ज्यादा तेज मत जाना।
हे यार फ्रैंकलिन मुझे तो बहुत डर लग रहा है, मुझे बचाओ मुझे बचाओ।
अरे ऑगी डर मत, मजा आने वाला है, मुझे बचाओ। ये रोलर कोस्टर तो बहुत ही फास्ट है, मुझे बचाओ मुझे बचाओ। अरे मुझे नहीं बैठना, मुझे उतारो मुझे उतारो। अरे कहाँ जा रहा है ये रोलर कोस्टर मुझे लेके, मुझे बचाओ।
हे यार फ्रैंकलिन मजा आ रहा है, ये ये।
अरे काय का मजा, मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे उतारो।
उल्टी आ रही है, उल्टी आ रही है। ए यार फ्रैंकलिन, मुझे तो मजा आ गया।
<coughs> मेरी हालत तो यहाँ पर खराब हो चुकी है उस रोलर कोस्टर में। पर गाइस अभी हम जाने वाले हैं इस फेरिस राइड में। इस फेरिस व्हील में बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। चलो फटाफट से इसके अंदर बैठ जाते हैं। ये रोलर कोस्टर की तरह ज्यादा खतरनाक नहीं होने वाला। और गाइस आप देख सकते हो आ रहा है यहाँ पर बहुत ही ज्यादा मजा। अभी हम जब ऊपर जाएंगे तो बहुत ही बढ़िया हमें व्यू मिलने वाला है। चलो चलो चलो, मजा आने वाला है। और गाइस आप देख सकते हो अभी हम जा रहे हैं ऊपर।
ए यार मुझे तो बहुत ही मजा आ रहा है।
और गाइस आप देख सकते हो यहाँ से व्यू कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। तो गाइस अब यहाँ पर मेरे बचपन का सपना तो पूरा हो चुका है। अब इस राइड को खत्म करते क्योंकि गाइस अभी भी हमारे पास 400 मिलियन डॉलर्स बाकी है खर्च करने के लिए और मेरे पास टाइम बहुत ही कम है। एक सेकंड, मैं भूल ही गया, अरे हमें तो shinchan और जैक को बचाना था।
इतने सारे पैसे देखकर हम तो भूल ही गए।
अरे आगे तो सही कहना है, हमें जल्दी से जल्दी जाकर जैक और shinchan को बचाना पड़ेगा। मैं तो बिल्कुल भूल ही गया था कि जैक और shinchan को जेल में बंद कर दिया है। हमें जल्दी से जाकर उनको बचाना चाहिए। तो गाइस अभी आप देख सकते हो ऑगी और मैं आ चुके हैं मिलिट्री बेस में कुछ खतरनाक खतरनाक वेपन्स खरीदने के लिए।
तुम्हारा स्वागत है मिलिट्री बेस में, बताओ तुम्हें क्या चाहिए?
कर्नल सर मुझे चाहिए खतरनाक सा वेपन ताकि मैं एक पूरी आर्मी को उड़ा सकूं।
आप कौन से आर्मी उड़ाने की बात कर रहे हैं, हमें बताइए, हम उन्हें उड़ा देंगे।
नहीं नहीं नहीं, मुझे उड़ाना है। यहाँ पर बहुत ही खतरनाक खतरनाक वेपन्स मुझे दिखाई दे रहे हैं। ऑगी तुझे कौन सा चाहिए चूज कर ले, मैं भी कोई सा चूज कर लेता हूँ। यहाँ पर टैंक दिख रहे हैं, हेलीकॉप्टर, प्लेन और एक और हेलीकॉप्टर, एक अलग तरह का टैंक। मेरे ख्याल से ऑगी तू एक टैंक ले ले और मैं ये प्लेन ले लेता हूँ। तू प्रिजन के रोड से जाइए और मैं हवा में से जाऊंगा। पूरा का पूरा प्रिजन तबाह कर देंगे और shinchan और जैक को बचा लेंगे।
ए यार तुम्हारा आइडिया तो बहुत खतरनाक है फ्रैंकलिन।
अरे अब मैं इतना भी खास नहीं, तो फटाफट से टैंक में चढ़ जा, इनको पेमेंट कर दी जाए। अंकल मुझे आपका एक टैंक और एक प्लेन चाहिए, बताओ कितने का मिलेगा?
हम आपको ये सब का सब दे देंगे, ओनली 100 मिलियन डॉलर्स।
क्या 100 चलेगा? तो गाइस सर 500 मिलियन हमारे पास टोटल थे, 100 हमने खर्च की अम्यूजमेंट पार्क में और 100 हम इधर खर्च करने वाले हैं। इसके बाद हमारे पास 300 मिलियन डॉलर्स बचने वाले हैं। और गाइस आप देख सकते हो सारा का सारा पैसा हमने यहाँ पर दे दिया है, 100 मिलियन डॉलर्स। और गाइस ऑगी जाकर बैठेगा उस टैंक में और हम इस प्लेन में जाएंगे और shinchan और जैक दोनों को जाकर बचाने वाले हैं। तो सबके सब साइड हो जाओ, मैं इस खतरनाक से प्लेन को यहाँ पर उड़ाने वाला हूं। इसको फटाफट से बाहर यहाँ से निकाल लिया जाए। और गाइस इस प्लेन में यहाँ पर मिसाइल्स भी हैं और एक्सप्लोसिव एक्सप्लोसिव वाली गोलियां भी। ये देखो, ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। shinchan और जैक को हम कैसे भी करके बचा के रहेंगे। Let's go, फटाफट से चलते हैं और shinchan और जैक को बचाते हैं उस प्रिजन से। और हाँ, ऑगी नीचे टैंक लेकर आ रहा है, तो आज तो उन प्रिजन वालों को हम नहीं छोड़ने वाले। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग उस प्रिजन पर पहुंच चुके हैं जहां पर जैक और shinchan को किडनैप करके रखा है। और यहाँ पर हम लॉन्च करने वाले हैं बहुत सारी मिसाइलें, पूरे के पूरे प्रिजन को हम खत्म करने वाले हैं क्योंकि हमें जैक और shinchan को बचाना है। तुम्हारी ऐसी की तैसी, ये लो मिसाइल खाओ, मिसाइल खाओ, मिसाइल खाओ, पूरे के पूरे प्रिजन को आज हम खत्म करके रहेंगे। और अभी फिलहाल यहाँ पर बहुत सारे पुलिस वाले भी आ चुके हैं, तो इनको भी हमें मारना पड़ेगा। मैं जब तक ऊपर पुलिस वालों को संभालूंगा, ऑगी जाकर जैक और shinchan को बचा लेगा।
ए यार भैया, हम्म, कहाँ पे हो आप? मुझे जल्दी से जल्दी shinchan और भैया को ढूंढना पड़ेगा। जैक भैया कहाँ पर हो आप? अरे यार ये पुलिस वाले मुझे क्यों ढूंढ रहे हैं? निकल जाओ यहाँ से। जैक भैया, shinchan कहाँ पर हो तुम? आखिरकार मुझे पता चल ही गया कहाँ पर है भैया और shinchan. तुम्हारी ऐसी की तैसी पुलिस वालों, ये लो, तुम में से मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। तुमने जैक भैया और shinchan को पकड़ा। हम्म, जैक भैया, shinchan, मैं आ गया।
ओए मुन्ना, तू आ गया।
अरे होगी भैया, हमें बचा लो, हमें बचा लो।
ए यार तुम्हें तो बचाना आया हूँ, आ जाओ।
ओए मुन्ना, तुझे आने में इतनी लेट कैसे हो गई?
हे भैया क्या बताऊं, हम तो भूल ही गए थे कि आपको बचाना है। जल्दी चली चलो, हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा।
अरे यहाँ पर तो बहुत सारी पुलिस है, हम क्या करेंगे?
हे shinchan, हम्म, तुम टेंशन मत लो, फ्रैंकलिन संभाल लेगा, हट जाओ।
और गाइस आप देख सकते हो ऑगी ने shinchan और जैक दोनों को यहाँ से निकाल दिया जेल से, और अब हम लोग यहाँ से निकलने वाले हैं।
ए यार फ्रैंकलिन, हमारा प्लान तो काम कर गया।
हाँ ऑगी, हमारा पूरा का पूरा प्लान यहाँ पर काम कर चुका है। तो ऑगी, तो फटाफट से जैक और shinchan को मेरे दिए गए एड्रेस पर आ जा और मैं भी तुम्हें वहीं पर मिलता हूं। तो गाइस अभी तक हमने सिर्फ 200 मिलियन डॉलर्स खर्च करे और मेरे पास 300 मिलियन डॉलर्स और बचे और टाइम बहुत ही ज्यादा कम है, इसलिए मैंने एक आइडिया निकाला है एक ही बारी में 300 मिलियन डॉलर्स खर्च करने का। तो फटाफट से चलते हैं, सारे के सारे पैसे खर्च करते हैं सिर्फ एक ही बारी में। ये पुलिस वाले अभी भी मेरे पीछे आ रहे हैं, इनको कोई बताओ ये मुझे कभी भी नहीं पकड़ पाएंगे। इसके ऊपर फटाफट से मिसाइलें मार देते हैं और अपन चलते हैं अपने नई नई लोकेशन पर। और गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग लैंड करने वाले हैं उस लोकेशन पर जहां पर मैंने बुलाया था। और ये क्या ही बढ़िया लैंडिंग करी है, इस पेड़ ने एक ही बारी में हमारी लैंडिंग करा दी है। और गाइस आप सबका स्वागत है हमारे नए नए घर में।
ओए फ्रैंकलिन, हम जेल में गए, तूने क्या क्या कर डाला?
अरे मैं तुम्हें क्या बताऊं, एक अंकल ने हमें 500 मिलियन डॉलर्स दे दिए खर्च करने के लिए, तो हमने बहुत सारा पैसा उड़ाया। फिर हमें याद आया कि हमें तुम्हें भी तो बचाना है, फिर हमने तुम्हें बचाया और फिर ये खतरनाक सा घर यहाँ पर खरीद लिया है। आप देख सकते हो ये घर एक आइलैंड जैसा बहुत ही ज्यादा खतरनाक घर है। और अभी हम सब के सब जाएंगे और देखते हैं इस घर में हमें क्या क्या मिलने वाला है। और अंदर घुसते ही एकदम महल जैसा ये घर बना हुआ है।
हे यार, ये घर तो एकदम महल जैसा है यार फ्रैंकलिन।
हाँ होगी, ये घर एकदम खतरनाक सा महल है और तभी तो ये 300 मिलियन डॉलर्स का घर यहाँ पर है। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर बढ़िया सी बालकनी है और देखते हैं इस घर के अंदर हमें क्या क्या मिलने वाला है। यहाँ पर एक मेन गेट है, इधर जाएंगे तो हमारा बढ़िया सा ऑफिस है और यहाँ पर एक खतरनाक से लॉयन को मारकर उसकी स्किन यहाँ पर रख रखी है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रही है। ये ऑफिस भी मुझे बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगा। और यहाँ पर एक और बालकनी है, यहाँ से जंप कर कर हम जा सकते हैं दूसरे किसी रूम के अंदर। तो देखते हैं हमें इस घर में और क्या क्या मिलने वाला है। 300 मिलियन डॉलर्स में हमें क्या क्या मिलता है। और यहाँ पर ये क्या, यहाँ पर बेड है और यहाँ पर सीधा ये बाथटब क्यों दे रखा है मुझे समझ नहीं आ रहा। क्या पता अमीर लोग ऐसे ही रहते हो, 300 मिलियन डॉलर्स दे के कुछ भी कर सकते हैं।
अरे फेंकी भी है, नीचे आओ नीचे आओ।
हाँ हाँ shinchan आ रहा हूँ। तो गाइस यहाँ की सीढ़ियां भी कितनी ज्यादा एकदम खतरनाक बना रखी है। और ये क्या, यहाँ पर एक और रूम है जहां पर मुझे एक गेम दिख रहा है पूल खेलने का, और यहाँ पर भी एक और गेम है, यहाँ पर बैठ के चिल कर सकते हैं। और देख ये कौन सा रास्ता है, ये हमें कहाँ लेकर जाने वाला है। और ये क्या बढ़िया सी लाइब्रेरी, यहाँ पर सारी की सारी बुक्स पड़ी है, यहाँ पर बैठकर हम पढ़ाई कर सकते हैं।
अरे फेंकी भी ये देखो यहाँ पर क्या है।
अबे क्या है shinchan?
अरे फेंकी में खुल जा सिम सिम।
अरे ये क्या, ये क्या चीज है? यहाँ पर तो एक सीक्रेट डोर बना हुआ है, ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। रुक जाओ देखते हैं इस सीक्रेट डोर में हमें क्या मिलने वाला है। इतना सारा पैसा यहाँ पर पड़ा है, ये तो बहुत ही खतरनाक है। ये गुफा तो आगे भी जा रही है, ये कोई सीक्रेट डोर नहीं है, ये सीक्रेट गुफा है, ये तो अंदर जाती जा रही है। और यहाँ पर क्या क्या मिलने वाला है, यहाँ पर तो कुछ खतरनाक खतरनाक चीजें पड़ी है। और गाइस यहाँ पर और भी बहुत सारा पैसा पड़ा है, मुझे पता नहीं था इस घर में ये सब भी है। मैंने तो बस ऊपर से देखा था और इस घर को सीधा खरीद लिया, पर यहाँ पर तो बहुत सारी चीजें पड़ी है। तो गाइस आप यार फटाफट से comment करके बताओ ये घर आपको कैसा लगा। मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगा। इस घर में स्विमिंग पूल है और हमारा प्राइवेट डॉग भी है। यहाँ पर अपनी सारी की सारी बोट्स रख के पूरे समुंदर में अपन घूम सकते हैं। और इधर का गार्डन तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। तो फटाफट से comment करके बताना कैसा लगा आपको ये खतरनाक सा घर। और गाइस हमारे यहाँ पर खुद की प्राइवेट यॉट भी है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रही है अपने सिक्योरिटी गार्ड के साथ। इस प्राइवेट यॉट में हम कहीं भी घूमने जा सकते हैं। तो अगर आपके पास कोई आइडिया हो कि हम कहां घूमने जाएं तो फटाफट से comment करके बता देना। और अभी फिलहाल हम लोग जाने वाले इस हेलीकॉप्टर में घूमने। तो गाइस मैंने यहाँ पर 500 मिलियन डॉलर्स खर्च कर दिए 1000 सेकंड्स में। फटाफट से comment करके बता दो कैसा लगा आपको हमारा ये खतरनाक सा घर। और गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको अच्छा तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं की वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस Instagram और discord डिस्क्रिप्शन पे वापस जाके ज्वाइन फॉलो करना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।